हेलो गाइस, हम पढ़ रहे थे class 9th की ज्योग्राफी का चैप्टर population, और काफ़ी सिंपल चैप्टर था, बहुत आसान चैप्टर था। जितना भी अभी तक हमने पढ़ा, जिसमें हमने कुछ बेसिक्स के ऊपर बात की, होपफुली आपको सारी चीज़ें समझ में आई होगी। क्या-क्या पढ़ा हमने, डिस्कस करते हैं। हमने सबसे पहले पढ़ा about introduction, about what is population and all, census क्या होता है हमने डिस्कस किया कि population का साइज और डिस्ट्रीब्यूशन हमारे इंडिया में कैसा है, कितना है, कौन सा स्टेट सबसे ज़्यादा पॉपुलेटेड है और कौन सा लेस पॉपुलेटेड है, इन सब के ऊपर बात की थी हमने। क्या population का साइज ज़्यादा होना, मतलब ज़्यादा पॉपुलेट, population होना आपके देश में क्या हमेशा फ़ायदेमंद होता है, तो उसके plus points and minus points, मतलब उसके एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस हमने देखे। फिर हमने एक ग्लिम्स देखा, एक छोटा सा, कि टोटल एरिया इंडिया में कितना है एंड किस हिसाब से population कहाँ पे कितनी है। हमने ये सबसे, अ, इंपॉर्टेंट फैक्टर यहाँ पे डिस्कस किया था कि इंडिया के अंदर यूपी, बिहार, वेस्ट बंगाल, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश वो स्टेट्स हैं जहाँ पे population, इंडिया की population आधी ज़्यादा population लगभग, अ, बराबर है, मतलब इन पांच की स्टेट की और, अ, पूरे रेस्ट इंडिया की। आगे देखते हैं, यहाँ पे हमने ये भी पढ़ा था कि population का डेंसिटी क्या होता है, वो सारी चीज़ें हम ऑलरेडी देख चुके हैं। फिर हमने ये डिस्कस किया कि population ग्रोथ क्या है, population चेंज क्या है, इन सब के ऊपर हमने लास्ट टाइम पर बात कर ली थी। Now it's new topic for today कि क्या प्रोग्रेसेस होती हैं, क्या प्रोसेसेस होती हैं, किस तरह से, अ, हम चेंज मानते हैं population में, किस तरह से population की ग्रोथ को हम मेजर करते हैं। ओके, क्या प्रोग्रेस है, क्या प्रोसेस है, क्या चेंज है, क्या ग्रोथ है, किस तरह से population ब्लास्ट होता है, उन सभी चीज़ों को डिस्कस करेंगे हम आज के इस वीडियो में। ब्रॉडली अगर देखा जाए तो जो प्रोसेस होती है population की, population चेंज की, उसको हम तीन पार्ट से देखते हैं। मतलब किसी भी जगह के अंदर, लाइक ये मान के चलो कहीं पर 100 लोग हैं अगर, तो वो 100 लोग कम होंगे कि ज़्यादा होंगे, ये कुछ चीज़ों पे डिपेंड करेगा। जैसे कि 100 के 100 तो रह नहीं सकते, या तो वो 100 से ज़्यादा होंगे या कम होंगे एक, अ, पीरियड ऑफ टाइम में। क्यों? क्योंकि या तो वहाँ पे बर्थ होगा या फिर वहाँ पे डेथ होगी, तो ऐसे कंडीशन में आपकी population फ्लक्चुएट होगी। साथ ही साथ migration will be also a factor, जिसके थ्रू आप population के अंदर चेंज देखेंगे। सो population में जो चेंज आती है, जो population में ग्रोथ होता है, उसके जो भी प्रोसेसेस हैं वो क्या है। सो फर्स्टली आप देखें तो बर्थ, डेथ या फिर the third one is migration. So these are the factors by that we can say we will find the population change. Okay, so इनको वन बाय वन पढ़ते हैं डिटेल में कि population चेंज के जो फैक्टर्स हैं ये क्या हैं। Firstly we should discuss about the birth. Okay, birth क्या, जन्म लेना, बर्थ रेट। अब रेट जहां पर भी आ जाएगा तो we will consider the percentage. Okay, and यहां पे कितने परसेंट अब किस हिसाब से अपन लेते हैं रेट, बर्थ रेट। अब ऐसे में आप किसी पर्टिकुलर परसेंट के हिसाब से तो नहीं कह सकते कि डेढ़ परसेंट हुआ बच्चा, <laughs> नहीं, ऐसा तो होगा नहीं। सो, हमने उसको परसेंटेज में इस तरह से डिवाइड ना करके हमने एक बेस बनाया that we will count on the particular, मतलब एक फैक्टर वी विल फाइंड कि लाइक थाउजेंड बच्चे अगर बर्थ लेते हैं तो कितने बच्चे लाइफ सस्टेन कर पाते हैं, उसको हमने रेट देखा। परसेंटेज, वैसे तो रेट परसेंटेज से होता है, बट क्योंकि ह्यूमन नेचर है, ह्यूमन कंडीशंस है, उसके अंदर आप परसेंटेज को, अ, यहाँ पर एप्लीकेबल नहीं कर सकते। तो हमने क्या करा, बेस बना दिया कि एक हज़ार बच्चों के ऊपर हम रेशो निकाल देंगे। ओके, सो क्या करा हमने, बर्थ रेट इंडिकेटर होता है उस नंबर ऑफ बर्थ को किसी कंट्री में ड्यूरिंग पर ईयर पर थाउजेंड population. एक हज़ार बच्चों में से एक हज़ार बच्चों के अंदर ये एक ऐसे रेट को इंडिकेट करता है जिसमें number of birth in country during a year per thousand population. एक हज़ार बच्चों को, मतलब ऐसे मान के चलो एक हज़ार आपकी संख्या है, उसमें से कितने बच्चों का जन्म हुआ, कितने सस्टेन कर पाए अपने लाइफ को। ठीक है, लाइफ सस्टेन के लिए तो हम मॉर्टेलिटी रेट को भी काउंट करते हैं, बट बर्थ रेट हम ये देखेंगे कि कितने बच्चे पैदा हो रहे हैं। ठीक है, ऐसे समझ लीजिए कितने बच्चे जन्म ले रहे हैं। हम बोलते हैं ना, जैसे हमारे भारतीयों के अंदर ये है कि हर छः सेकंड में एक बच्चे का जन्म होता है, एक ऐसा कोट आता है उसमें। तो बर्थ रेट क्या है कि जिस नंबर ऑफ थाउजेंड पीपल अगर population है उसके कंपैरिजन में कितने बच्चे जन्म ले रहे हैं, हमने इसको बर्थ रेट में कंसीडर किया। ठीक है, बर्थ रेट क्या है दोबारा समझें कि पर थाउजेंड population में कितने बच्चों का जन्म हो रहा है एक साल के अंदर, उसको हम काउंट कर रहे हैं। अब पर थाउजेंड आप इसको डिवाइड करते जाइए और population की टोटल population तक काउंट कर लीजिए जितनी आपके देश की population है, उसके कंपेरिजन में उसके एवज में कितने बच्चों ने जन्म लिया वो यहाँ रख दीजिए। तो कंपेयर जब आप करेंगे तो यू विल फाइंड कि हर टाइम फ्रीक्वेंसी के हिसाब से देखा जाएगा और दस साल के हिसाब से आंकड़े देखे जाएंगे तो यू विल फाइंड दैट हर छः सेकंड में एक बच्चे का जन्म भारत में होता है। एंड वर्ल्ड वाइड देखेंगे तो लगभग हर सेकंड एक बच्चे का जन्म होता है। ठीक है, ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो दिस इज द रीज़न कि हम टॉप फिफ्थ पोजीशन पे हैं population के हिसाब से, सॉरी सेकंड है। एंड हर पांच भारतीयों में से, क्योंकि सत्रह परसेंट वी आर, तो हर पांच टोटल वर्ल्ड के आ, लोगों को अगर आप एक जगह रखते हो तो हर फिफ्थ व्यक्ति भारतीय होता है, तो वो population है।
डेथ रेट भी यही है कि टोटल population में पर ईयर मरने वाले लोगों की संख्या कितनी है, पर थाउजेंड के हिसाब से आप इसमें काउंट करते हो, ठीक है। तो डेथ रेट क्या इंडिकेट करती है, कितनी डेथ हुई एक साल में एक थाउजेंड, मतलब वन थाउजेंड population के पैरेलल, ठीक है। ऐसे में मेन कॉज यही है हमारे यहाँ पर इंडिया के अंदर ग्रोथ का कि population बहुत तेज़ी से बढ़ रही है, बर्थ रेट भी बहुत तेज़ी से बढ़ रही है, but due to techniques, due to good health care facilities, अब हमारे यहाँ पे जो डेथ रेट है उसका जो ग्रोथ था वो नेगेटिव है। मतलब <clears throat> जो ग्राफ था वो असेंडिंग, असेंडिंग नहीं है, डिसेंडिंग ऑर्डर में है। मतलब population के अंदर अब हेल्थ केयर फैसिलिटी अच्छी हो गई है, तो दिस इज़ द रीज़न कि वहाँ पे डेथ रेट जो है वो काफ़ी कम हो गई है। 1981 के बाद से birth rate continuously, birth rate have started declining gradually, resulting the gradual decline in the rate of population growth. The reason are these. के 1981 के बाद में जो बर्थ रेट है उसके बाद में बर्थ रेट कॉन्टिन्यूसली क्या हो रहा है, डिक्लाइन होता जा रहा है। मतलब आप ये भी नहीं कह सकते हो डिक्लाइन है, लेकिन हाँ वो अब थोड़ा सा वहाँ समझदारी है, अब थोड़ी सी वहाँ पे वो रैपिड ग्रोथ नहीं है। इसके अंदर आप ये बोल सकते हो कि जितने बच्चे पहले जन्म लिया करते थे, जिस हिसाब से उनका बर्थ होता था, जिस रेट पर उनका बर्थ होता था, अब वो थोड़ा कांस्टेंट है, स्लो है। बट हाँ उसके पीछे के कुछ कारण है कि अब लोग अर्बन एरियाज के अंदर केवल दो बच्चे ही उनके हों, इस तरह की आइडियोलॉजी, इस तरह की साइकोलॉजी, इस तरह का थॉट लेके चलते हैं कि दो बच्चों से ज़्यादा नहीं करने अर्बन एरियाज में। तो बर्थ रेट डिक्लाइन हुई है बहुत तेज़ी से। कुछ लाइफ स्टैंडर्ड के रीज़न है, स्टैंडर्ड लाइफ जीने के लिए आपको जो कटौतियाँ करनी पड़ती है, अगर population ज़्यादा होगी तो ज़्यादा करनी पड़ेगी। एक अच्छी स्टैंडर्ड लाइफ जीने के लिए आपको अपना जो कॉस्टिंग है, जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया था प्रीवियस क्लास में कि अगर कोई व्यक्ति पाँच हज़ार रुपये कमा रहा है, पचास हज़ार मान लेते हैं, और अगर कोई पाँच हज़ार कमा रहा है, ठीक है, सो ऐसे में इसके पास में अगर दस लोगों का रिस्पॉन्सिबिलिटी और वहाँ पे केवल एक व्यक्ति की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, तो इसके लिए पचास हज़ार भी उतना ही है जितने एक व्यक्ति के लिए पाँच हज़ार, तो बराबर सी बात है। तो यहाँ पे अच्छी हेल्थ केयर फैसिलिटीज़, अच्छी लाइफ स्टाइल देने के लिए ज़रूरी हो जाता है, अच्छी एजुकेशन देने के लिए ज़रूरी हो जाता है कि रिस्पॉन्सिबिलिटी कम हो। सो अर्बन एरियाज़ में तो बहुत ज़्यादा फोकस्ड है इस बात पे। जो विमेन है वो अब अपनी हेल्थ को लेके ज़्यादा कॉन्शियस है, वो ज़्यादा अच्छे से बेहतर समझती है अपना आप, और पब्लिक वेलफेयर स्कीम्स बहुत तेज़ी से अडॉप्ट की जा रही है, बनाई जाती है, इम्प्लीमेंट की जाती है और बहुत अच्छे से उसको टेक केयर भी किया जाता है। एक बात और यहाँ ध्यान रखना, कि ये जो बर्थ रेट है ना, लोगों को पहले पता नहीं होता था कि हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ क्या है और क्यों ज़रूरी है। इवन ना ही तो फीमेल के और ना ही मेल के लिए ऐसा कोई इंफॉर्मेशंस थी जिसके बिहाफ पे वो चीज़ों को समझ सकेंगे आगे चल के नुकसान क्या होंगे, या फिर वो अपनी जो population है उसमें उसको कंट्रोल करने में उनका क्या पार्टिसिपेशन होगा। लोगों को बताना पड़ता था कि उसके कॉन्सिक्वेंसेज क्या है नेगेटिव, वो भी समझाने पड़ते थे। लेकिन हाँ, गवर्नमेंट की बहुत सारी वेलफेयर स्कीम्स थी जिसके बिहाफ पे ऐसा किया गया। और स्पेशली हमारे यहाँ की मेंटेलिटी जो गर्ल चाइल्ड थी उसके लिए काफ़ी नेगेटिव थी। Even still lot of states are here which are just negative to the, we can say negative to the actual process which should adopt. उससे बहुत नेगेटिव है जो हमें अडॉप्ट करनी चाहिए। लाइक like, उनका जो सेंस ऑफ थिंकिंग है, उनका जो थॉट प्रोसेस है वो बिल्कुल नेगेटिव होता है गर्ल चाइल्ड के लिए। बहुत सारे स्टेट्स हैं जहाँ ऐसा होता है। So this is the way जिसके थ्रू आप लोगों को समझा सकते हो कि उनके लिए अच्छा क्या है। सो वेलफेयर स्कीम्स गवर्नमेंट की बहुत सारी चलती है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ बहुत फेमस है उसमें से। मुस्लिम population भी कोशिश कर रही है कि सीमित परिवार हो सके, ठीक है, क्योंकि हमारे यहाँ पे तेज़ी से population का जो ग्रोथ है वो population ग्रोथ शायद अभी हमें इतना समझ ना आए, बट एक टाइम बाद ऐसा होगा जब हमारे यहाँ पे रिसोर्सेज बिल्कुल कम हो जाएंगे कंपेरेटिवली, या उस प्रपोर्शन में जिस प्रपोर्शन में हमारे population बढ़ रही है, ठीक है। सो ये वो कुछ आ, बोल सकते हो रीजंस हैं जिसके बिहाफ पे अब हमारी जो population ग्रोथ है वो थोड़ा सा डिक्लाइन हो रही है। क्या क्या है कि अब अर्बन एरियाज के अंदर जो लोग हैं वो अडॉप्ट करते हैं दो चाइल्ड नॉर्म्स को, मतलब दो बच्चे ही वो करेंगे, इस तरह से उनका थिंकिंग हो गया है। तेज़ी से जो बर्थ रेट है वो भी डिक्लाइन हो रही है। अब स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ पे ज़्यादा फोकस किया जाता है, लोग अपने हेल्थ को लेकर के स्पेशली विमेन ज़्यादा कॉन्शियस हैं। नाउ बहुत सारे ऐसे गवर्नमेंट स्कीम्स हैं which are actively participating to control the such kind of elements, okay. साथ ही साथ मुस्लिम population भी अब अपने परिवार को छोटा रखने में, सीमित रखने में, सक्षम रखने में काम कर रहे हैं। So the third point which is really important कि जब आप माइग्रेशन कर जाएं, माइग्रेशन मतलब एक जगह को छोड़ के दूसरी जगह पर आप स्टैब्लिश हो जाते हो, तो मैंने कहा कि population चेंज के फैक्टर्स बताओ, तो there are lot of factors are there which are actual responsible for population change, population growth. Growth दो टाइप की होती है। ग्रोथ का मतलब हमेशा असेंडिंग ऑर्डर नहीं होता, ग्रोथ का मतलब असेंडिंग भी हो सकता है तो डिसेंडिंग भी हो सकता है। ये पॉजिटिव काउंट होगा तो ये इसके कंपेरेटिवली नेगेटिव काउंट होगा, तो ग्रोथ का मतलब पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों ही होता है। तो माइग्रेशन एक थर्ड वो एलिमेंट है जिसके बिहाफ पे हम कह सकते हैं कि population में बदलाव आता है। So migration, migration means what? The movement of people across the regions and territory. Migration can be internal और इंटरनेशनल।
माइग्रेशन का मतलब आप जब एक जगह को छोड़ के दूसरी जगह पर एस्टेब्लिश हो जाते हो, अपने टेरिटरीज को छोड़ करके दूसरी टेरिटरीज में चले जाते हो। माइग्रेशन दो टाइप का होता है, एक तो होता है आपका इंटरनल, दूसरा होता है आपका इंटरनेशनल। जब आप अपने देश के अंदर ही कहीं घूम रहे हैं, अपने देश में से कहीं निकल के कहीं और एस्टेब्लिश हो चुके हैं जॉब के कारण, रिसोर्सेज के कारण या फिर कोई और दूसरे फैक्टर्स, तो वो आपका इंटरनल माइग्रेशन होगा। जब आप अपने देश को छोड़ के कहीं दूसरी जगह एस्टेब्लिश हो जाते हो तो वो आपका इंटरनेशनल माइग्रेशन होगा। ओके, <coughs> सॉरी। सो जो इंटरनेशनल माइग्रेशन है उसका तो इंपैक्ट बहुत पड़ता है, लेकिन जो इंटरनल माइग्रेशन है इसका इंपैक्ट कुछ नहीं पड़ता population में। तो ये एक क्वेश्चन है, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि किस टाइप का माइग्रेशन population के अंदर इंपैक्ट नहीं डालता। तो इंटरनल माइग्रेशन कभी भी population में इंपैक्ट नहीं डालता। मैं स्टेट टू स्टेट population की बात नहीं कर रहा हूं, मैं बात कर रहा हूं आपकी टोटल population की। लेकिन हाँ, ये इन्फ्लुएंस जरूर करता है distribution of population in the nation. ठीक है, आपके देश के अंदर जो डिस्ट्रीब्यूशन है कि कौन से हिस्से में कितनी population रह रही है, उसको जरूर ये इंपैक्ट इस पे डालता है। अधिकतर भारत के अंदर जो रूरल एरियाज है वहां से लोग माइग्रेट कर जाते हैं just to have the opportunity for good health care facility, for good life style, for good, uh, living conditions, for a good education, uh, kind of facilities which are which actually urban areas are giving. तो ऐसे में उस सीक में that we will also find all such kind of facilities, उस सीक के अंदर ये लोग चले जाते हैं, वहां पे अपनी जगहों को छोड़ करके शहरों की ओर माइग्रेट कर जाते हैं। बट population का माइग्रेशन इस लेवल पे जा करके कि कुछ भी चीज़ हो, ठीक है, अपने पास ज़मीन है, खेती बाड़ी नहीं करेंगे, एक हिस्सा बेच देंगे और शहर में जाके स्टैब्लिश हो जाएंगे। It gives the negative impact to the resources which are actually people are, uh, using in urban areas. One more thing, वहाँ पे स्लम्स बन जाते हैं, जॉब की फैसिलिटीज़ कम हो जाती है, बहुत सारी दूसरी चीज़ें भी होती है, लाइक एनवायरमेंटल, एनवायरमेंटल बहुत सारे डिग्रेडेशंस के कॉजेज में भी ये काउंट होता है, जब लोग अचानक से एक एरिया छोड़ जाते हैं और दूसरे एरिया में बस जाते हैं, बहुत सारे नेगेटिव इंपैक्ट होंगे। सोचो खेती बाड़ी हो रही है गांव वाले हिस्से में, अब वहां से सारे लोग चले गए, वो पूरे एरिया क्या हो गया, बंजर हो गया, उससे वहां का जो एटमॉस्फेयर है वो अफेक्टेड होता है। सो बहुत नेगेटिव एंड पॉजिटिव पॉइंट्स हैं, देखते हैं। नेचर वाइज तो नेगेटिव ही होते हैं जब आप अचानक से इम्बैलेंस क्रिएट कर देते हो दो प्लेसेस के बीच में। Okay, so some kind of conditions जहां पे पॉवर्टी की कंडीशन भी आप क्रिएट कर देते हो, अनएम्प्लॉयमेंट की कंडीशन भी आप क्रिएट कर देते हो। यहां पर इसको कहा जाता है pull, pull of the city in a term of increasing, uh, employment opportunity. जब शहरों के अंदर आपको अपॉर्चुनिटी दिख रही होती है कि यहाँ पे जॉब मिल जाएगी, तो वो अट्रैक्ट करती है लोगों को जो कि बेरोजगार है। ऐसे में इसको कहा जाता है पुल। ओके, सो ये population चेंज का एक बहुत बड़ा कॉज है। इसके कारण से जो population होती है उसका साइज अर्बन एरियाज में ज़्यादा होता है और रूरल एरियाज में कम होता है। इससे क्या होता है, जो सेक्स कंपोजिशन है वो भी अलग हो जाती है, एज डिस्ट्रीब्यूशन population का एज वाइज वो भी काफी कॉम्प्लेक्स हो जाता है। इंडिया के अंदर रूरल एंड अर्बन एरियाज में माइग्रेशन रिजल्ट रहा है लगातार percentage of population increase in cities and towns. ठीक है, ये बहुत बड़ा कॉज है कि लोग माइग्रेट हो जाते हैं गाँवों से और शहरों के, अपने नज़दीकी शहरों में जाके बस जाते हैं। अर्बन population इंक्रीज हुआ है, अर्बन population इंक्रीज हुआ है 17.29% से टोटल population में 51 से लेकर 2011 के अंदर। देखो टोटल अगर बात करेंगे तो लगभग 2011 की population के अंदर, देखो यहां पर समझना, urban population has increased from 17.29 जो कि 1951 में थी एंड 2011 के अंदर दैट इज 31.80%, लगभग सत्रह पॉइंट उनतीस टू नाइन से 17.29% से ये बढ़ते हुए आज 31.80 हो गया है 2011 के अंदर। मैंने आपको पहले ही बताया था हम 2011 तक का ही डेटा ही स्टडी करेंगे क्योंकि ऑफिशियल अभी कोई डेटा नहीं आया है, 2023 में आएगा। इसके अंदर it has been a significant increase in a number of million plus cities from 35 to 53 just one decade in 2001 to 2011. इसने कहा इसी कारण से जो मिलियन प्लस सिटीज है ये टाइटल जो है उसमें भी बढ़ोतरी हुई है, मतलब शहरों के अंदर कन्वर्ट होती जा रही है बड़े-बड़े एरियाज, या शहरी तौर तरीकों को फॉलो किया जाने लगा है। शहरी तौर तरीकों में क्या होगा, खेतीबाड़ी नहीं करेंगे, बड़ी-बड़ी सुंदर सुंदर बिल्डिंग्स बना देंगे, अच्छी पक्की रोड होगी, बड़ी-बड़ी एम एन सीज काम करेगी अगर बड़ा शहर है तो। लेकिन ये सारी चीज़ें हमेशा अच्छी नहीं होती। अगर सभी लोग इसी चीज़ पे फोकस करेंगे तो हमारे यहाँ का, अ, जो population है जो गाँव में बिलोंग करता है और जो खेती-बाड़ी करता है, एग्रीकल्चर में जिनका पार्टिसिपेशन है, वो बिल्कुल शून्य हो जाएगा। We have the two graphs. यहाँ पर है परसेंटेज, अ, डिकेडली ग्रोथिंग रेट, तो कितना ग्रोथ मिला है ट्वेंटी नाइनटीन फिफ्टी वन, फिफ्टी सिक्स, नाइनटीन सिक्सटी वन तक अगर देखें तो फर्स्ट इन 10 सालों के अंदर, आज़ादी के बाद इन 10 सालों के अंदर हमें population के अंदर 21% का ग्रोथ मिला था। अगले डिकेड में हमें 24% का, फिर नेक्स्ट डिकेड में 21%, 24% का, नेक्स्ट डिकेड में 23 का, फिर नेक्स्ट डिकेड में 21% का एंड देन 17.64%। अब अगर देखेंगे तो हो सकता है ये ग्रोथ रेट आपका कम हो। ग्रोथ रेट क्या है, जब हमने दो रेट्स के बीच में, मैंने कहा 100 लोग थे पहले, फिर 121 हो गए, यही तो हमने बात की, 100 से 121 हो गए, इसका मतलब यहाँ पे 21% का ग्रोथ मिला था population को। ठीक है, एक और आपके यहाँ ग्राफ दे रखा है population मिलियन में कितनी मिलियन, तो हम डेटा यहाँ से पढ़ते हैं, तो इतना मिलियन population, फिर इतना मिलियन population, इतना 36 करोड़, 43 करोड़, 54 करोड़, 68 करोड़, 84 करोड़, अ, एक 102 करोड़ और 121 करोड़ 2021 11 के हिसाब से। 21 के अंदर 140 के आसपास मेरा अनुमान है, 140 के आसपास आपका population होगा ऑफिशियली। बहुत सारे लोग तो बताते ही नहीं है अपनी population, उनके घर में जब पूछने जाते हैं कि आपके यहाँ पे कितने सदस्य हैं तो वो शेयर नहीं करते, ठीक है। So the next topic is impact of urbanization in India. We will discuss this topic tomorrow, we will discuss this topic in next video actually. तब तक के लिए thank you so much. Hopefully आपको ये पॉइंट समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।